इस वीडियो से हम लोग जानेंगे सॉर्टिंग क्या होता है और सॉर्टिंग क्यों आप लोगों को सीखना चाहिए। एक ऐसा सवाल ये वीडियो आंसर करेगा जो कि शायद बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एल्गोरिदम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, और सारे Sorting Algorithms को समझने के लिए ये जो बेसिक वाला वीडियो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर इंट्रोडक्शन लेते हैं Sorting Algorithms का, क्या होते हैं Sorting Algorithms, सॉर्टिंग क्या है, ये एक प्रक्रिया है। किस चीज़ की प्रक्रिया है? बहुत ही सिंपल सी प्रक्रिया है यार। जैसे मान लो मेरे पास यहाँ पर one nine eight two seven ये नंबर्स हैं, ठीक है, कुछ बहुत सारे नंबर्स हैं और मैं इनको सॉर्ट करना चाहता हूँ, ठीक है। तो आप लोगों से बोला जाता है कि यार इनको करो सॉर्ट, ठीक है। तो आप लोगों से कोई बोलता है कि क्या करो इनको, इनको करो सॉर्ट, ठीक है। तो किस तरह से आप लोग सॉर्ट करोगे? दो तरह से आप लोग इनको सॉर्ट कर सकते हो, ठीक है। टू वेज ऑफ सॉर्टिंग, ठीक है, यहाँ पर लिख देता हूँ टू वेज ऑफ सॉर्टिंग। दो तरीके हो सकते हैं सॉर्ट करने के, असेंडिंग ऑर्डर, डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। तो ये तो आपको पता है असेंडिंग, डिसेंडिंग, डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। आप लोगों को ये चीज़ मालूम है। मैं यहाँ पर असेंडिंग ऑर्डर, डिसेंडिंग ऑर्डर आप लोगों को सिखाने के लिए नहीं आया हूँ, बल्कि हम लोग उनसे आगे की बातें करेंगे। लेकिन ये बेसिक्स हमारे क्लियर होने चाहिए कि दो तरीके होते हैं किन्हीं भी नंबर्स को सॉर्ट करने के, ठीक है। अगर मैं असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करूँ इन नंबर्स को, यानी कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करूँ नंबर को, तो सबसे पहले क्या आएगा? सबसे पहले वन आएगा, उसके बाद टू आएगा, उसके बाद सेवन आएगा, फिर एट आएगा, फिर नाइन आएगा। और मैं डिसेंडिंग यानी कि डिक्रीजिंग ऑर्डर में इनको लिखूँ अगर, नौ, आठ, सात, दो और एक आएगा। इन पांच नंबर्स को इस तरह से हम लोग डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख सकते हैं। लेकिन ये सॉर्टिंग का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? अगर आप लोगों से कोई ये बात पूछे कि यार क्यों इस्तेमाल किया जाता है सॉर्टिंग का, यानी कि आप लोगों के पास एक और कोई सवाल रख दे और आप लोगों से कहे वाई सॉर्टिंग, ठीक है, वाई सॉर्ट, क्यों करें सॉर्ट, ठीक है। ये अगर आप लोगों से कोई सवाल रख देता है तो आप उसको क्या जवाब दोगे? आप लोगों ने बहुत सारे कमेंट्स, यूट्यूब पर कमेंट्स, Facebook पर कमेंट्स, Twitter पे ट्वीट्स, इस तरह की चीज़ें देखी हैं जहाँ पर बहुत सारा कंटेंट होता है। क्या आपने कुछ ऐसा देखा है sort by, sort by newest या फिर टॉप रेटेड? क्या ये सब चीज़ें आप लोगों को फैमिलियर सुनाई देती हैं? न्यूएस्ट का मतलब क्या है कि आप सॉर्ट कर रहे हो डेट के हिसाब से, और टॉप रेटेड का मतलब है आप सॉर्ट कर रहे हो रेटिंग के हिसाब से। तो सॉर्टिंग जो है इस तरह से काम आती है जब बहुत सारे कमेंट्स होंगे हमारे पास। मान लो किसी वीडियो में लेट से वन मिलियन कमेंट्स हैं, आपको उनको सॉर्ट करना है, तो आप चाहोगे कि एक ऐसा प्रोसीजर मुझे मिले जो कि कमेंट्स को कम से कम टाइम में और बहुत ही आसान तरीके से सॉर्ट कर दे, ठीक है।
कम से कम टाइम में और बहुत ही आसान तरीके से। तो ये आप लोगों का टारगेट रहता है वहाँ पर, ठीक है। तो हम Sorting Algorithms में बहुत सारी जो टेक्निक्स है सॉर्टिंग की उनको एनालाइज करेंगे और हम लोग सारे के सारे एल्गोरिदम्स हैं उनको आ, किसी ना किसी बेसिस पर जज कर रहे होंगे। बहुत सारी बेसिस हैं हमारे जज करने के, जैसे कि उनकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, इन सब चीज़ों की बात करेंगे अभी आगे कि किस आधार पर हम किसी भी Sorting एल्गोरिदम को किसी एक दूसरे Sorting एल्गोरिदम से कंपेयर कर सकते हैं। लेकिन उससे भी पहले थोड़ी सी और फील ले लेते हैं, ठीक है। कभी-कभी आप मान लो आप आ, कोई ऐप यूज़ करते हो स्विगी और जोमेटो जैसी, ठीक है, या फिर कोई भी आप फूड डिलीवरी ऐप यूज़ करते हो, ठीक है। तो उस फूड डिलीवरी ऐप में, स्विगी या जोमेटो जैसी ऐप में आप क्या चाहोगे? तो आप लोग चाहोगे कि स्विगी और जोमेटो में जो भी रेस्टोरेंट्स हैं वो आप लोगों को टॉप रेटेड मिले, ठीक है, वो आप लोगों को टॉप रेटेड क्वालिटी के मिले। तो आप क्या करोगे, सॉर्ट बाय रेटिंग कर सकते हो कि यार मुझे अच्छा खाना खाना है, या फिर अगर आपकी जो जेब है वो ढीली हो रखी है ऑलरेडी तो आप कहोगे यार चलो रेटिंग तो देख लेंगे, प्राइस से सॉर्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम, हम इसको अफोर्ड कर पाएंगे तभी तो खा पाएंगे, अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे तो कैसे खाइएगा। तो यहाँ पर सॉर्ट बाय रेटिंग किया, सॉर्ट बाय प्राइस किया जो आपके रेस्टोरेंट्स थे उनको आपने, और जब आपने इस पर क्लिक किया, आपने तो एक बटन पे क्लिक किया, जब आपने इस पर क्लिक किया तब कोई एल्गोरिदम्स, कोई एल्गोरिदम रन हुआ, ठीक है, कोई ना कोई Algo रन हुआ जिसने आप लोगों को सॉर्ट करके रिजल्ट्स प्रदान किए, ठीक है। तो ये होता है सॉर्टिंग का महत्व। एक और महत्व यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ सॉर्टिंग का। सॉर्टिंग का एक और महत्व ये है कि आपने डिक्शनरी यूज़ की होगी, या डिक्शनरी को छोड़ो, मान लो मेरे पास कुछ नंबर्स हैं, हमने लीनियर और बाइनरी सर्च की बात की थी, ठीक है, लीनियर सर्च और बाइनरी सर्च, ठीक है। मान लो आप लोगों को एक एरे दिया हुआ है one two nine twenty seventy one thirty three और ये एक रैंडम एरे है, और मैं आप लोगों से एक सवाल पूछता हूँ, बस पूछता हूँ कि क्या नौ इसमें है। तो अगर ये सॉर्टेड नहीं है तो आप एक एक करके कंपेयर करोगे, आप कहोगे वन नहीं, ये भी नहीं है, ये भी नौ नहीं है, हाँ ये नौ है, तो आप क्या कहोगे, आप आंसर रिटर्न करोगे यस नाइन इज प्रेजेंट, ठीक है, आप कहोगे नाइन प्रेजेंट है, ठीक है, इस तरह से आप रिटर्न कर दोगे रिजल्ट को। लेकिन, लेकिन अगर यहाँ पर इसमें नौ प्रेजेंट नहीं हुआ तब आपको पूरे एरे पर जाना पड़ेगा, एक एक करके सारे एलिमेंट्स को कंपेयर करना पड़ेगा और आप बता दोगे कि नौ प्रेजेंट नहीं है। टोटल कंपैरिजन आप कितने करोगे, एन करोगे। अगर इसमें एरे में एन एलिमेंट्स हैं, अगर इस एरे में एन एलिमेंट्स हैं तो आप टोटल कंपैरिजन कितने करोगे, आप एन करोगे टोटल कंपैरिजन्स। लेकिन अगर ये एरे सॉर्टेड है, तो आप बाइनरी सर्च नामक टेक्निक लगा सकते हो। अब ये बाइनरी सर्च नामक टेक्निक क्या है, मैंने बात करी थी बाइनरी सर्च नामक टेक्निक की ऑलरेडी, और मैंने आप लोगों को अपने वीडियो में बता रखा है बाइनरी सर्च टेक्निक के बारे में। अगर आप लोगों ने डेटा स्ट्रक्चर Algorithms की playlist नहीं देखी है तो शायद आपको नहीं पता होगा, लेकिन अगर आप इस कोर्स को शुरू से फॉलो कर रहे हैं तो आपने ये वीडियो नंबर 12 में लीनियर और बाइनरी सर्च देखा होगा, और हमने बात की थी कि बाइनरी सर्च में हमारा जो एरे है वो सॉर्टेड होना चाहिए, वरना हम बाइनरी सर्च परफॉर्म नहीं कर सकते। तो इस तरह से अगर आपका एरे सॉर्टेड होगा तो आप बहुत फास्ट रिट्रीवल कर सकते हो, बहुत ही जल्दी से रिट्रीव कर सकते हो किसी भी एलिमेंट को, और ये फ़ायदा होता है बाइनरी सर्च का। हमको ये फ़ायदा मिलता है एक एरे में अगर एलिमेंट सॉर्टेड हैं तो उसका हमको ये फ़ायदा मिलता है। तो अभी अगले वीडियो में हम लोग चलेंगे, और अगले वीडियो में चलने के बाद हम लोग क्या करेंगे कि जो हमारे Algorithms हैं उनको देखेंगे कि Sorting Algorithms में हम क्या-क्या चीज़ें देखेंगे कंपेयर करने के लिए एक Sorting algorithm को दूसरे Sorting algorithm से, उसका एनालिसिस करने के लिए क्या-क्या चीज़ें Sorting Algorithms में इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम Sorting Algorithms को देख रहे होंगे एक एक करके। बट I hope कि आप लोग को एक अच्छा ओवरव्यू मिल गया होगा कि ये सॉर्टिंग क्या है, क्यों सॉर्टिंग करते हैं। इनफैक्ट डेली लाइफ में भी हम लोग सॉर्टिंग करते हैं। अगर आप ताश के पत्तों से कोई गेम खेल रहे हैं और ताश के पत्तों में आपके हाथ में जितने भी पत्ते हैं आप चाहते हैं कि उनको आप सॉर्ट करके रखें, ठीक है। अगर आपके पास नोट का बंडल है, किसी ने पैसे दे दिए, अगर आपको मान लो किसी ने आपको तीन दस के नोट, दो बीस के नोट, चार पाँच सौ के नोट और दो सौ के नोट दे दिए, तो आप चाहोगे कि पाँच सौ का नोट सबसे नीचे रखो, उसके ऊपर आप सौ का रखो, उसके ऊपर पचास का, फिर बीस का, फिर दस का, फिर अगर पाँच रुपये का नोट है आपके पास तो पाँच रुपये का नोट रख लो, ठीक है। तो उस तरह से आप लोग रखोगे, ठीक है। तो सॉर्टिंग हम लोग भी डेली लाइफ में करते हैं। अगर आपको कोई बहुत बड़ा बंडल दे देता है पैसों का तो आप भी उसकी सॉर्टिंग करते हो। सॉर्टिंग कैसे करते हो? आप एक नोट को एक जगह से दूसरी जगह पे मूव करते हो, यानी कि आप लोग क्या करते हो, आप स्वैप करते हो पोजीशन, जो नोट की पोजीशन है आपके हाथ में उसको स्वैप करते हो, एक नोट की पोजीशन को दूसरे नोट की पोजीशन से अदला बदली कर देते हो। तो ये सारे ऑपरेशंस करके कैसे कम टाइम में सॉर्टिंग करी जाती है, वो क्या प्रोसीजर है जैसे सॉर्ट कर सकते हैं, वो Sorting algorithm कहलाता है। और क्या उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है किसी भी एक Sorting algorithm की। हमारे पास बहुत सारे Sorting Algorithms होते हैं। सबसे पहले मैं ये बता दूं कि कोई एक एल्गोरिदम नहीं होता है, हर एल्गोरिदम के अपने अपने फ़ायदे हैं, अपने अपने ड्रॉबैक्स हैं, उनको ही हमें देखना है। देखेंगे कौन-कौन से Algorithms हमारे पास हैं एरे को सॉर्ट करने के लिए, लेकिन उससे भी पहले थोड़ा सा हम ये देखेंगे कि किन आधार पर हम लोग कंपेयर करेंगे Algorithms को। तो चलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और देखेंगे इन सब चीज़ों को। अगर आप लोगों ने अभी तक ये playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको ज़रूर एक्सेस कर लेना, क्योंकि यहीं पर सारी चीज़ें मैं डालने वाला हूँ। और इनफैक्ट बहुत सारा मटेरियल डल गया है और ऑलमोस्ट 50 वीडियोस भी होने वाले हैं और ऊपर से नीचे को देखते हुए बहुत लोग आए थे जब मैंने स्टार्ट किया था ये कोर्स, और बहुत सारे लोग अभी भी बने हुए हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात है, एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है कि यार अभी भी लोग बने हुए हैं। अगर आप लोग अपना मोमेंटम बना के रखोगे, एनर्जी बना के रखोगे इस इतनी, तो आई एम डेफिनेटली श्योर कि आप लोगों का सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करियर बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, Data Structures Algorithms। अगर एक अकेला टॉपिक मुझसे कोई पूछे कि यार ये मास्टर करना है, तो मैं इसी टॉपिक का नाम लेता हूँ कि भाई इससे अहम कोई टॉपिक ही नहीं है। मैंने इतनी बड़ी बात बोल दी इस वीडियो में, ठीक है। सो आई होप कि आप लोगों को यहाँ पर ये चीज़ समझ में आ रही है कि हम लोगों ने सॉर्टिंग क्यों करी। एक इंट्रोडक्शन वीडियो था ये। अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो यार लाइक कर देना और इस playlist को बुकमार्क ज़रूर कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतने guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.